गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर सेवन, पापा खो गए। आप टाइटल से स्पष्ट हो गया इसका कि कोई भी बच्चा या बच्ची होगी जिसके पापा खो गए होंगे। इसके ऊपर यह एकांकी लिखी गई है। यह पाठ जो है एकांकी विधा में लिखी गई है। एकांकी का अर्थ होता है एक अंक का, अर्थात किसी भी घटना के बारे में उसका एक अंक का वर्णन होता है। इसमें एक पक्ष का, एक घटना का इसमें वर्णन होता है तो उसे एकांकी कहा जाता है। किसी भी घटना के एक अंक का या एक पक्ष का वर्णन जिसमें हो, उसमें एक, उसे ही एकांकी हम कहते हैं। इसमें पात्र होते हैं। पात्र मतलब जो उसमें अपना रोल निभाते हैं। पहले हम पात्र परिचय देख लेते हैं कि पापा खो गए पाठ के पात्र कौन-कौन से हैं। जैसा कि आपको सामने दिखाई दे रहा होगा, बिजली का खंबा, नाचने वाली, पेड़, लड़की, लेटर बॉक्स, आदमी और कौवा। इन्होंने ही इसमें अपना रोल निभाया है इस एकांकी में। अर्थात इसमें जिन्होंने अपना रोल निभाया है उनका यहाँ पे नाम इस प्रकार से दिया गया है। और इसके बाद समय क्या है, वहाँ की वस्तु स्थिति क्या है, इसका वर्णन किया गया है। तो जैसे आप लोग बोलते हैं ना सीन, सीन क्या है वहाँ का, जिस समय की का ये वर्णन किया गया है उसका सीन किस प्रकार है, वही इसमें दिखाया गया है। सीन आप लोग देख लीजिए क्या है। सड़क बनी हुई है, रात का समय है, समुद्र के सामने फुटपाथ है, वहीं पर एक बिजली का खंभा है, एक पेड़, एक लेटर बॉक्स, दूसरी ओर धीमे प्रकाश में एक सिनेमा का पोस्टर लगा हुआ है। पोस्टर पर नाचने की भंगिमा, मतलब नाचने की मुद्रा में एक औरत की आकृति है। समुद्र से सनसनाती हवा का बहाव आता है, दूर कहीं कुत्ते के भौंकने की आवाज़। ये है वहाँ का सीन जहाँ का ये वर्णन किया गया है, जिसके बारे में एकांकी लिखी गई है। इस एकांकी को विजय तेंदुलकर जी ने लिखा है। तो आइए हम शुरू करते हैं एकांकी। जैसा कि आपने, आपको मैंने बताया कि इसमें पात्र होते हैं, पात्र बारी बारी से अपने रोल को यहाँ पे अदा करेंगे। तो अपनी अपनी जो डायलॉग है जिसे आप कह सकते हैं उसे बोलेंगे ये। तो पहले क्या आता है, खंबा। जमाई रोकते हुए, जमाई आ रही है उसको, बस ही आ रही है, रात का समय है, तो जमाई को रोकते हुए क्या बोलता है पेड़ से कि राम राम राम, रात बहुत हो गई। पेड़ क्या बोला, आजकल की रातें कैसी हैं, जल्दी बीतने में ही नहीं आती।
खंभा बोलता है, दिन तो कैसे न कैसे हड़बड़ी में बीत जाता है, लेकिन पेड़ बोलता है, लेकिन रात को बड़ी बोरियत होती है। दोनों आपस में बातें कर रहे हैं, खंभा को जमाई आ रहा है, जैसे कि खंभा आपको लग, दिखता है कि खंभा हर समय कहीं भी खड़ा रहता है, पेड़ भी खड़ा रहता है तो दिन भर तो वो सड़क की चहल पहल को देखते देखते उनका समय कट जाता है, लेकिन रात को वे क्या लग, कर रहे हैं, बोर फील कर रहे हैं। खंबा बोलता है, तब भी बरसात की रातों से तो ये रातें कहीं अच्छी हैं। पेड़ राजा, बरसात की रातों में तो रात भर भीगते रहो, बादलों से आने वाले पानी की मार खाते रहो, तेज हवाओं में भी बल्ब को कसकर पकड़े बराबर एक टांग पर खड़े रहो, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। उस वक्त लगता है इससे अच्छा था न तो न होता बिजली के खंबे का जन्म। बल्ब फेंक तक तब दूर कहीं भाग जाने का जी चाह होता है। खंबा क्या कहता है कि बरसात की रातों से तो अभी की रातें अच्छी हैं। तो इससे स्पष्ट हो जा रहा है कि ये बरसात की रात नहीं है ठंडी की या गर्मी की रात होगी। तो उसमें खंबा बोलता है कि बरसात की रात में बारिश होती है, पेड़ खंबा क्या बोलता है कि इसमें मुझे बल्ब टांगे रहना पड़ता है, हवाएँ तेज़ चलती हैं, फिर भी बल्ब को पकड़े रहो। सड़क के किनारे जिस पोल में, खंबे में बल्ब लगा होता है, उस खंबे की बात यहाँ पे हो रही है, इस खंबे में बल्ब लगा हुआ है। दोनों आपस में बातें करते हैं। ये देखिए चित्र में आपको दिख रहा होगा, ये एक लेटर बॉक्स है और एक पेड़, एक कौवा और नाचने की आकृति में एक लड़की और उसके बाद खंबा भी एक व्यक्ति बना हुआ है और यहाँ पे दर्शक बैठे हुए हैं देखने के लिए। मतलब इसे रोल प्ले किया जा रहा है नाटक, ये एकांकी का मंचन किया जा तो इसमें आपस में ये बातें कर रहे हैं। खंबा बोलता है, और एक दिन जब आंधी पानी में मैं बिल्कुल तुम्हारे ऊपर ही आ पड़ा। तो पेड़ क्या है, आंधी पानी में, खंबा आंधी पानी में पेड़ के ऊपर गिर जाता है। पेड़ बोलता है, बाप रे, कैसा था वो आंधी पानी का तूफान। अब बोलता है कि मतलब याद करने की भी नहीं आती कि मैं याद करूँ। खंबा बोलता है, तुम खड़े थे इसलिए मैं कुछ संभल गया। पेड़ के ऊपर क्या गिर गया? खंबा। तुमने मुझे ऊपर का ऊपर झेल लिया, वह अच्छा हुआ, चाहे तुम खुद काफ़ी जख्मी हो गए, बाद में मेरा गुरूर भी झड़ गया और अपनी दोस्ती हो गई। क्या हो जाता है कि पेड़ बोलता है कि जब तुम शुरू शुरू में यहाँ आए थे तो मुझसे बातें नहीं करते थे, तो मैं भी तुमसे बातें नहीं करता था। लेकिन फिर खंबा बोलता है कि जब एक पेड़ बोलता है एक दिन आंधी तूफान आता है, तो खंबा क्या बोलता है कि वो गिर जाता है पेड़ के ऊपर और पेड़ क्या है, पेड़ के ऊपर खंबा टिक जाता है। और उसके बाद टिकने के बाद वो क्या होता है कि वो संभल जाता है और पेड़ उससे जख्मी हो जाता है। देखते होंगे कि जब आंधी बारिश का समय होता है तो पेड़ क्या हो जाता है कहीं कहीं पेड़ गिर जाते हैं और कहीं खंभे गिर जाते हैं तो खंभे पेड़ के ऊपर टिक जाते हैं। वही बात यहाँ पे हो रही है। पेड़ और खंभा आपस में बातें कर रहे हैं। पेड़ बोलता है हम्म हवा आज भी बहुत है। अब दोनों चुप करते हैं और हवा की आवाज़, कुत्ते का भौंकने, भौंकना, पोस्टर पर बने नाचने वाली औरत टेढ़ी हो जाती है, अर्थात पोस्टर टेढ़ा हो जाता है, औरत उस पर तो रियल की है नहीं। उसमें बताया गया है कि पोस्टर बना हुआ है तो वो पोस्टर भी टेढ़ा हो जाता है, उसके घुंघरू बजते हैं, वह फिर पहले की तरह स्थिर हो जाती है। लेटर बॉक्स किसी दोहे का चरण गुनगुनाता है और रुक जाता है। तो ये यहाँ उस समय जो है थोड़ा सीन बदलता है। देखिए कि क्या होता है, ज़ोर ज़ोर से हवा चलती है और वहाँ पे क्या होता है कि पेड़ और खंबा आपस में बातें करते हैं और वहाँ पे जो थोड़ा सा परिवर्तन होता है उसको बताया गया है कि कुत्ता भौंकने लगता है, पोस्टर पर बनी नाचने वाली औरत टेढ़ी हो जाती है, उसके घुंघरू बजने, बजते हैं, वह फिर पहले की तरह स्थिर हो जाती है, ये सब बताया गया है उसमें। और फिर इसमें एक नया पात्र आता है जो है कि कौवा। कौन आता है नया पात्र? कौवा। पेड़ के पीछे से झांक कर बोलता है, काव। कैसे बोलता है कौवा? काव की आवाज़ लगाता है। कौन है जो रात के वक्त इतनी मीठी आवाज़ें लगाकर मेरी नींद खराब करता है? जरा चैन भर, जरा भर चैन नहीं इन्हें। अब वो दोनों बातें करते हैं तो कौवे को क्या होती है, परेशानी होती है। कौवा सो रहा है पेड़ के ऊपर, तो लेटर बॉक्स, उस जगह लेटर बॉक्स भी है, आप अपने मन में उस जगह का सीन सोच सकते हैं। हम्म, लेटर बॉक्स बोलता है, हम्म, मीठी आवाज़ में नहीं गाए तो क्या इस कौवे जैसी कर्कश काव काव करे। कहता है जरा भर, भर भी चैन नहीं। पेट में हाथ डालकर एक पत्र निकालता है लेटर बॉक्स, धीरे से जीभ को लगाकर खोलता है, उसमें से एक कागज़ निकालकर रोशनी में पढ़ने लगता है। लेटर बॉक्स का यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि लेटर बॉक्स के अंदर लेटर डला हुआ रहता है और वो रोशनी में पढ़ने लगता है उसको निकाल के। बोलता है तो क्या मीठी आवाज़ में न बोले तो कर, तुम्हारे जैसी कर्कश आवाज़ में बोले। यह किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है? हेडमास्टर ठीक क्या कहता है? श्रीमान श्रीयुत गोविंद राव जी, ओम ओम। आपका लड़का परीक्षित, ये किसी का लेटर पढ़ता है कि आपका लड़का परीक्षित पढ़ाई में काफ़ी कमज़ोर है। लेटर बॉक्स के अंदर सारे लेटर होते हैं ना, उसमें से एक लेटर को निकाल कर उस लेटर के बारे में वो पढ़ता है।
वह एक पत्र रखता है, फिर दूसरे वाला पत्र को निकालता है। खंबा बोलता है, क्यों लाल ताऊ आज किस किस के पत्र चोरी चोरी पढ़ते रहे? खंबा और लेटर बॉक्स के बारे बातें होती हैं और लाल ताऊ आ गया यहाँ पे लेटर बॉक्स को, क्योंकि लेटर बॉक्स का कलर क्या होता है? लाल होता है तो उसे लाल ताऊ बोलते हैं। बोल रहे हैं इन लोग खंबा क्या बोल रहा है? लेटर बॉक्स को लाल ताऊ। लेटर बॉक्स बोलता आश्चर्य से, चोरी चोरी? चोरी किस लिए? सभी चिट्ठियाँ मेरे ही तो कब्जे में होती हैं। अच्छी तरह रोज रोज पढ़ता हूँ। कब वो क्या बोलता है कि चोरी किस लिए? मेरे अंदर ही तो सारी चिट्ठियाँ भरी पड़ी है, मेरे कब्जे में ही भरी पड़ी हैं। पेड़ बोलता है, कब्जे में होने का यह मतलब तो नहीं लालताऊ कि लोगों की चिट्ठियाँ फाड़ फाड़ कर पढ़ते रहो। पोस्ट मास्टर को पता चल गया तो? बोलता है कि कब्जे में है, इसका क्या मतलब है? तुम पढ़ते रहोगे सबकी चिट्ठियाँ? मतलब ये गलत बात है, तुम सबकी चिट्ठियाँ पढ़ा मत करो। लेटर बॉक्स बोलता है, चलता है तो पता चल जाने दो। मेरी तरह यहाँ रात दिन बैठ कर दिखाएँ तब पता चले। परसों वह पोस्टमैन मेरे पेट में से चिट्ठियाँ निकाल रहा था और मुझे इतनी लंबी जमाई आई कि रोके नहीं रुकी। जमाई लेता है और ऐसे जमाई लेते हैं ना आप, वह देखता ही रह गया। चिट्ठियों का बंडल बनाकर जल्दी जल्दी चलता बना वह, लेकिन यह लेटर बॉक्स इसे नहीं बोरियत होती। एक जगह बैठे बैठे मैं कहता हूँ चार चिट्ठियाँ मन बहलाने के लिए पढ़ भी लूँ तो क्या हो गया। बोलता है कि बड़ा ले पोस्ट पोस्टमैन तो आता है, मेरे अंदर से चिट्ठियाँ निकालता है, वो घूमने चला जाता है, बांटने चला जाता है, लेकिन मैं तो एक ही जगह पे स्थिर रहता हूँ, तो उसे सोचना चाहिए कि मुझे भी बोरियत महसूस होती है, इसलिए मैंने चिट्ठियाँ निकाली और पढ़ ली मन बहलाने के लिए। पेड़ बोलता है, लेकिन चिट्ठी जिस जिसे लिखी गई हो लालताऊ, उसे ही पढ़नी चाहिए, वह प्राइवेट होती है, प्राइवेट। लेटर बॉक्स, मैं कहाँ किसी की चिट्ठी पास रख लेता हूँ, जिसकी है भाई उसकी तो दे ही देता हूँ। वो बोलता है, किसी की गुप्त बातें मैं कब बाहर निकलने देता हूँ, बाहर भी नहीं निकलने देता। आप सबने लेटर बॉक्स देखा होगा आई थिंक, हाँ, वह मुझ तक ही रहती है, इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है। वो बोलता है कि मैं चिट्ठी पढ़ता हूँ, मेरे पास ही सारी चिट्ठियाँ होती हैं, मगर मैं क्या करता हूँ कि किसी को उस चिट्ठी के बारे में बताता नहीं हूँ। तो ये यहाँ तक आज हम पढ़ेंगे, तो आगे का भाग हम कल पढ़ेंगे, क्योंकि यह पाठ बहुत अधिक लंबा है, आपने अपनी पाठ्य पुस्तक में देखा होगा, तो इसे दो या तीन पार्ट करके हम पढ़ेंगे। तो इतने भाग को आप अभी तक अच्छे से पढ़िए और समझिए। और मैंने इससे पहले आपको इसे घर में रीडिंग करने को भी बोला था, तो आई थिंक आपने रीडिंग किया होगा। तो इसके आगे का भाग आप रीड करके रखेंगे, तब हम इसके दूसरे भाग में मिलेंगे। ओके।